तो hello guys, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है अनीश और आप देख रहे हैं हैशटैग Window. तो गाइस आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, कई लोगों के बहुत सारे सवाल आ रहे थे कि हम जो कोर्सेज है, अपना ग्रेजुएशन है, वो कहाँ से करें, हम उसको रेगुलर कॉलेजेस जाके कर लें या फिर ऑनलाइन जो हमारा ग्रेजुएशन है वहाँ से कर लें। देखिए, आज की डेट में आप ऑनलाइन से कीजिए या फिर आप रेगुलर से कीजिए, बात बराबर है, दोनों के का जो वेटेज है वो सेम है। आप किसी भी इंस्टीट्यूट से जाके ऑनलाइन भी कर सकते हैं और आप चाहे तो रेगुलर जाके भी कर सकते हैं। दोनों के अलग-अलग बेनिफिट हैं, अलग-अलग फ़ायदे हैं। वो मैं इसलिए बोल रहा हूँ, देखिए अगर आप ओपन से करते हैं यानी कि आप ऑनलाइन क्लासेस करते हैं तो उसमें आपकी जो फीस होती है, सबसे पहली बात जो फीस होगी वो बहुत कम होती है in compare of regular. Next, ये जो टाइम आपका बचता है, आप ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं, इसके बीच में आप कोई जॉब कर सकते हैं या फिर आप कोई क्रैश कोर्स कर सकते हैं या फिर कुछ बहुत सारे काम हैं जो कि इसके बीच में आप कर सकते हैं। ये आपके एक सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट होता है। या फिर आप कोई जॉब कर रहे हैं तो आप ऑनलाइन जाके वो क्लासेस कर सकते हैं। आप साथ साथ में आप, आपकी सैलरी भी आ रही है, आप अपना जो एजुकेशन है वो आगे फर्दर कंटिन्यू भी कर सकते हैं। देखिए, अगर मैं बात करता हूँ Digital Marketing को लेके, देखिए दोनों चीज़ें सेम है, आप कहीं से भी कर लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। दोनों के जो वेटेज है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है। मतलब आप किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं। जो गवर्नमेंट जॉब्स होते हैं वो उसमें भी जो ऑनलाइन से क्लासेस किए हुए होते हैं वो भी एलिजिबल होते हैं और रेगुलर वाले तो एलिजिबल हो ही होते ही हैं। तो दोनों के दोनों एलिजिबल होते हैं किसी भी कोर्स के लिए। आप गवर्नमेंट जॉब के लिए भी अप्लाई करते हैं, अगर आपने इग्नू से भी किया हुआ है तो इग्नू के बंदे हर ऐसे पोस्ट जो कि गवर्नमेंट के से निकलता है या फिर आप प्राइवेट कंपनीज में जाते हैं, हर जगह वैलिड है और उसे मान्यता दी हुई है गवर्नमेंट ने। तो बस ये कीजिएगा कि आ, कोशिश कीजिएगा उस कोर्स को अच्छे से गो थ्रू कर ले कि गवर्नमेंट ने उस कोर्स को रिकॉग्नाइज किया हो, वो यूनिवर्सिटीज जो जिस यूनिवर्सिटी से आप कर रहे हैं वो रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से कर रहे हो। ऐसा ना हो कि उसका कहीं नाम किसी ने आज तक नहीं सुना है और आपने वैस, वैसी जगह से जाके कर लिया। तो थोड़ा सा वेरिफिकेशन जरूर कर लीजिएगा, ये ज़रूरी है। देखिए, रेगुलर से करने का आपको कई सारी चीज़ें फ़ायदा है। आप टीचर से डायरेक्ट इंटरेक्ट करते हैं और कई सारी नई चीज़ें भी आप सीखते हैं, ये रेगुलर के फ़ायदे हैं। आप स्टूडेंट से जाके इंटरेक्ट करते हैं, उनसे भी चार चीज़ें नहीं सीखते हैं। एक समझ लीजिए एक, एक कम्युनिटी बन जाता है जिसमें कि आप प्रॉब्लम सॉल्विंग और बाकी चीज़ों आराम से रेगुलर वाले में जाके कर सकते हैं, अपना थॉट जो, जो भी है वो शेयर कर लेते हैं। तो इसके बड़े-बड़े फ़ायदे हैं रेगुलर के भी। आप कोशिश कीजिए, अगर आपके पास टाइम है तो ऑनलाइन से है तो रेगुलर से कर लीजिए, अगर टाइम नहीं है तो ऑनलाइन कोर्स के लिए आप जा सकते हैं। बाकी आ-, आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो पसंद आया लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।